हेलो इस्टुडेंट्स, गुड मॉर्निंग, तोड़े आई विल टीच यू, क्लास फर्स्ट कम्प्यूटर, लेसन सेकंड, कम्प्यूटर एंड इट्स यूजिस, बच्चो आप लोगों को अपनी कम्प्यूटर बुक का पेज नमबर नाइन ओपन करना है, ओके बच्चो बच्चो आप लोगोंने अप पेज नमबर नाइन ओपन कर लिया होगा, बच्चो देखिए आप लोगों की चैप्टर का नाम क्या है, कम्प्यूटर एंड इट्स यूजिस, ओके बच्चो इन दिस चैप्टर वी लाइन अवाउट यूजिस ओफ अ कम्प्यूटर, प्लेस वियर कम्प्यूटर आर यूजिस, ओके बच्चो लेट्स स्टार्ट दा चैप्टर, वी यूज अ कम्प्यूटर तो डू डिफरेंट काइंड्स ओफ वर्क, हम कम्प्यूटर का यूज डिफरेंट वर्क के लिए करते हैं, अब देखिए आप लोगों की हैडिंग क्या है, यूजिस ओफ अफ अ कम्प्यूटर, क्या हम कम्प्यूटर पर क्या कर सकते हैं, हम कम्प्यूटर पर काय टून्स और मोवीज वाच कर सकते हैं, अब आप लोग देखिएगा, सेकेंड पिक्चर, वी केंड ड्रॉ एंड कलर एजली, हम कम्प्यूटर पर कोई भी चीज ड्रॉ कर सकते हैं, और कलर फिल भी एजली कर सकते हैं ओके बच्चो अब आप लोगों को पेज नंबर 10 टर्ण करना है अब बच्चो आप लोगों ने पेज नंबर 10 ओपिन कर लिया होगा बच्चो आप लोगों यहां आप लोग क्या दिख रहा है let's discuss ओके बच्चो तो आप लोग दीखेगा why is it important to know how to work on a computer in today's time यह important क्यों है कि हम जानें कि computer पे आजकल time आज की समय में work करना क्यों important है यह हमें जानना है तो बच्चो इस बारी में आप लोगों को सोचना है ओके बच्चो यह जानना कि हम computer पर work कैसे कर सकते हैं यह ना बच्चो तो इस बारी में आप लोगों को सोचना है discuss करना है ओके बच्चो अब आप लोग देखेगा we can send and receive letters pictures and messages अब आप लोग देखेगा इस picture में हम computer पर और क्या कर सकते हैं receive letters कर सकते हैं pictures and messages send भी कर सकते हैं है ना बच्चो तो आप लोग देखेगा आप next picture देखे आप लोग इस picture में ये boy क्या कर रहा है we can make beautiful greeting cards for our friends and family हम क्या कर सकते हैं greeting cards beautiful इस पर बना सकते हैं अपने friends और family के लिए है ना बच्चो तो आप लोग देखेगा ये next picture है we can play games like car racing, suiting and chess हम क्या क्या कर सकते हैं games भी कर सकते हैं computer पर like racing, suiting and chess also ओगे बच्चो अब आप लोग देखेगा इस picture में देखेगा आप लोग we can do sums and calculate very fast हम क्या कर सकते हैं हम computer पर sums all भी कर सकते हैं और calculate भी कर सकते हैं और ये बहुत fast कर सकते हैं हम है ना बच्चो तो अब आप लोगों को page number 11 open करना है let's turn page number 11 बच्चो अब आप लोगों ने page number 11 open कर लिया होगा अब आप लोग देखेगा computer can do many different things there are still many taxes that a computer cannot do such as cooking and eating अब computer बहुत सारी चीजे कर सकता है there are still many taxes okay बच्चो what that a computer cannot do such as cooking and eating computer क्या-क्या नहीं कर सकता बच्चो एक तो देखे cooking नहीं कर सकता computer और eating भी नहीं कर सकता है है ना बच्चो सबको पता है कि computer ना तो eating कर सकता है ना ही cooking कर सकता है अब आप लोग देखेगा बच्चो यहाँ पर आप लोगो क्या दिख रहा है rain teaser तो हम इसको पढ़ेंगे name and three things that computer cannot do computer क्या क्या नहीं कर सकता three things देखे, cooking नहीं कर सकता, computer, eating भी नहीं कर सकता है और washing, clothes भी नहीं कर सकता है, ना बच्चो तो आप लोग इसी तरीके से fill कर लीजेगा है ना बच्चो, अब आप लोग देखेगा places where computer are used उन place के बारे में हम जानेंगे जहां पर computer का use होता है आप लोग देखे, we find computers everywhere हम computer को हर जगए find करते हैं, हर जगए पाते हैं ना let's see some places where we use them हम कुछ जगए ऐसी देखते हैं जिन के लिए हम computer का use करते हैं तो आप लोग देखेगा, first picture आप लोग को जो देख रही है we use computers in school हम computer के use कहां कर सकते हैं? इसकूल में कर सकते हैं अब आप लोग second picture में देखेए बच्चो many people use computers in shops and malls बहुत सारे लोग shops और mall में भी computer का use करते हैं अब आप लोग third picture में देखेए बच्चो we find computers in most offices and banks कुछ लोग computer का use office और banks में भी करते हैं यह जादा तर bank और offices में use होता है अब आप लोग देखेए बच्चो यह fourth picture आप लोगों को देख रहे हैं ना doctors and nurses use computers in hospital जो doctor और nurses होती हैं वो computer का use hospital में भी करती हैं यह ना बच्चो आप लोगों ने देखा होगा hospital में भी computer का use होता है अब बच्चो आप लोगों को page number 12 open करना है let's turn page number 12 अब बच्चो आप लोगों ने page number 12 open कर लिया होगा बच्चो आप लोगों को picture देख रही होगी एक यह picture देखे आप लोग इसमें we see computers at railway station and airport हम computer का use railway station और airport पर भी करते हैं अब आप लोगों को क्या देख रहा है no more देख रहा होगा है ना बच्चो no more में हम देखेंगे in easier times there were no computers or calculator pupil used avacus to add or subtract numbers ओके बच्चो तो आप लोगों ने देखा यहां पर कि जो जो आप लोगों ने देखा easier time में computer there are no computers है ना बच्चो computer नहीं होते थे और calculator भी नहीं होते तो pupil used avacus to add pupil क्या करते थे अबेकस का use करते थे add और subtract करने के लिए numbers को add करने के लिए और subtract करने के लिए है ना बच्चो आप लोगों को यह पिक्चर देख रही है ना जो यह कौन सी पिक्चर है यह avacus की पिक्चर है जब computer नहीं होते थे तब इसका use होता था ओके बच्चो अब आप लोग देखेगा आप लोगों को computer etiquette देख रहा होगा do not sit too close or too far from a computer हमें क्या करना चाहिए बच्चो कि हमें ना तो ज़्यादा past computer के बैठना चाहिए ना ज़्यादा दूर बैठना चाहिए अब आप लोग यह picture देख रहे हो ना इस picture में यह boy एकदम दूर बैठा हुआ है इस picture में यह boy एकदम close बैठा हुआ है ना बच्चो आप लोग देख रहे हो तो ऐसा हमें नहीं करना चाहिए अब बच्चो आप लोगों को यह chapter अच्छे से समझ आया होगा और घर पर अब आप लोगों को इसी तरीके से अच्छे से read करना है यह chapter ओके बच्चो थैंक यू बाई